नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है 9 मार्च, दिन गुरुवार। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। राज्य के बच्चे होंगे smart. Bihar के युवाओं को अब यूट्यूब से मिलेगा रोजगार की जानकारी। JDU ने भंग किया नागालैंड इकाई। आधार से पैन को लिंक करने पर होते हैं यह फायदे। डब्ल्यूटीसी फाइनल में पहुंचने के लिए बल्लेबाजों को अहमदाबाद टेस्ट में करना होगा अच्छा प्रदर्शन। अब चलिए बढ़ते हैं Bihar के अब तक की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। दसवीं पास से लेकर graduate तक के लिए निकली भर्ती। केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड के द्वारा scientist B, assistant law officer, senior scientific assistant, technical supervisor, assistant account assistant, senior laboratory assistant, data entry operator आदि के कुल मिलाकर एक पदों के लिए भर्ती अधिसूचना जारी किया गया है। इसके लिए अगर एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात की जाए तो उम्मीदवार को पद के अनुसार दसवीं, बारहवीं, diploma, bachelor degree, master degree या समकक्ष कोर्स पास होना अनिवार्य है। बता दें कि इसमें आवेदन करने की अंतिम तारीख 31 मार्च 2023 तक निर्धारित की गई है। आवेदन करने के लिए इच्छुक और योग्य उम्मीदवार आधिकारिक साइट cpcb.nic.in पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। राज्य के बच्चे होंगे smart. डिजिटल होने की कवायद हर जगह शुरू हो गई है। राज्य सरकार भी इस चीज में पीछे नहीं है। पिछले कुछ समय से राज्य सरकार भी हर सरकारी कामों को डिजिटली ही कर रही है। राज्य के स्कूल भी अब इस चीज में पीछे नहीं है। जहां सरकारी स्कूलों में ब्लैक बोर्ड और चौक प्रयोग में आता था, वहीं अब इसकी जगह स्कूलों में projector और व्हाइट बोर्ड प्रयोग में लाया जाएगा। साथ ही साथ माध्यमिक विद्यालयों में अत्याधुनिक साइंस के लैब भी स्थापित होंगे। मिली जानकारी के अनुसार अत्याधुनिक science lab स्थापित करने के लिए राज्य सरकार patna आईआईटी की मदद लेगी ताकि बच्चों और स्कूलों को भी डिजिटल बनाया जा सके। Bihari Pehchan में आज हम बात करेंगे Ayesha Sharma के बारे में। Ayesha Sharma एक भारतीय अभिनेत्री और मॉडल है। बता दें कि Ayesha Sharma को पहली बार आयुष्मान खुराना की एक बार वीडियो सॉन्ग में देखा गया था। इसके बाद आयशा ने जॉन अब्राहम और मनोज वाजपेयी के साथ Hindi action thriller सत्यमेव जयते में अभिनय की शुरुआत की। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि Ayesha Sharma ने अपनी पढ़ाई पूरी होने के बाद मॉडलिंग की शुरुआत की। इस दौरान वह लैक्मे और अन्य ब्रांडों का प्रमुख चेहरा बनी। इसके अलावा 2016 में वह किंगफिशर कैलेंडर गर्ल भी थी। मालूम हो कि वह Bihar के एक हिंदू राजनेता परिवार से ताल्लुक रखती है। उनके पिता अजीत शर्मा Bihar के भागलपुर में एक प्रतिष्ठित राजनेता हैं और वह भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के सदस्य हैं। Bihar में जमीन नक्शे की online delivery के लिए बस करने होंगे ये काम। जमीन के नक्शे के लिए Bihar में अक्सर लोगों को सरकारी कार्यालयों के चक्कर लगाने पड़ते हैं। चक्कर लगाने के बावजूद भी लोगों को उनके जमीन का नक्शा एक लंबे इंतजार के बाद ही मिलता है। लेकिन अब लोगों को इस चीज के लिए अधिक परेशानी का सामना नहीं करना पड़ेगा, क्योंकि खेतों के नक्शे की Bihar सरकार होम डिलीवरी करवा रही है। यदि आपको भी नक्शे की होम डिलीवरी करवानी है तो आपको इसके लिए सबसे पहले आधिकारिक वेबसाइट पर जाना होगा और मांगी गई जानकारी को वहां भरना होगा। उसके बाद पेमेंट कर उस नक्शे को आप अपने घर भी मंगवा सकते हैं। बता दें कि इसके आधिकारिक वेबसाइट drs.bihar.nic.in।
cpb.nic.in है। होली जैसे त्योहार का मजा लेने BodhGaya पहुंचे विदेशी सैलानी। भारत के हर कोने में लोग होली जैसे त्योहार को बड़े ही धूमधाम से मनाते हैं। होली के इस शुभ अवसर पर Bihar के BodhGaya में भी विदेशों से आए सैलानियों का जुटाव हुआ है। ये विदेशी सैलानी थाईलैंड से Bihar पहुंचे हैं और स्थानीय लोगों के सहयोग से होली के रंग में डूबे हुए हैं। यहाँ मौजूद स्थानीय लोगों ने उन्हें पारंपरिक पकवान का भी स्वाद चखवाया। लिहाजा हर साल हमें विदेशी सैलानियों का जमावड़ा BodhGaya में देखने को मिलता था, लेकिन कोरोना काल के समय होली का रंग थोड़ा फीका रहा। लेकिन अब फिर से एक लंबे इंतजार के बाद वही रंग लौट आया है और विदेशी सैलानी बड़े ही धूमधाम से इस बार होली का आनंद ले रहे हैं। अब special AC superfast passenger train से जाए Valmiki Nagar. अगर आप भी Valmiki Nagar जाने का प्लान बना रहे हैं तो यह खबर आपके लिए। बता दें कि बहुत जल्दी Valmiki Nagar जाने के लिए वातानुकूलित फास्ट पैसेंजर ट्रेन के परिचालन की शुरुआत की जाएगी। बता दें कि इसको लेकर परिवहन मंत्री शीला कुमारी के द्वारा विधान परिषद में एक प्रश्न के उत्तर में यह जानकारी दी गई है। मालूम हो कि इस पहल में राज्य में पर्यटन के विकास में तेजी आएगी। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि special AC superfast passenger train के परिचालन को लेकर अनुमंडल के महाप्रबंधक को एक पत्र भी लिखा गया है। मालूम हो कि इस ट्रेन का परिचालन पाटलिपुत्र जंक्शन से शुरू किया जाएगा। सीएम नीतीश ने प्रवासी मुद्दे पर मदद के लिए तमिलनाडु सरकार को जताया आभार। तमिलनाडु में प्रवासियों पर हिंसा की अफवाह मामले को लेकर नीतीश कुमार की सरकार ने तमिलनाडु सरकार को मदद के लिए आभार व्यक्त किया है। दरअसल इस बात की जानकारी मंगलवार को तमिलनाडु के सार्वजनिक विभाग के सचिव डी जगन्नाथ द्वारा मिली है। उन्होंने कहा कि नीतीश कुमार के नेतृत्व वाली Bihar सरकार ने प्रवासी मुद्दे में उनके सहयोग के लिए हमें धन्यवाद दिया है। बता दें कि दक्षिणी भारत में उत्तर भारतीय राज्यों के प्रवासी मजदूरों पर कथित हमले की खबरों को लेकर डी जगन्नाथ द्वारा इन खबरों को झूठा करार दिया गया था। आधार से पैन को लिंक करने पर होते हैं यह फायदे। अगर आपने अब तक अपने आधार से पैन को लिंक नहीं करवाया है तो बता दें कि आपके पास 31 मार्च तक का समय है। अगर आप 31 मार्च तक अपने आधार से पैन को लिंक करवा देते हैं तो आप कई फायदों का लाभ उठा सकते हैं। वहीं अगर आप ऐसा नहीं कर पाते हैं तो आपके पैन कार्ड निष्क्रिय हो जाएंगे और साथ ही आप उन सभी लाभों से वंचित रह जाएंगे जो आपको मिल सकता है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि अगर आप अपने आधार से पैन को लिंक करवाते हैं तो आयकर विभाग का सभी ट्रांजैक्शन का ऑडिट ट्रेल मिलता है। इसके साथ ही जब तक आपका आधार पैन लिंक नहीं हो जाता आपको आईटीआर फाइलिंग की अनुमति नहीं दी जाएगी। इसके अलावा अगर आप आधार से पैन लिंक करवाते हैं तो आपको अन्य दस्तावेजों की जरूरत काफी हद तक कम हो जाएगी। बता दें कि आधार कार्ड पहचान प्रमाण तथा प्रमाण के उद्देश्य से भी काम करता है। ऐसे में लिंकिंग के बाद ट्रांजैक्शन को ट्रैक किया जा सकता है। इसके अलावा आधार बैंक लिंकिंग होने से फ्रॉड की समस्या भी दूर होगी और साथ ही टैक्स चोरी पर भी लगाम लगाया जा सकेगा।
Bihar में बदला मौसम का मिजाज। Bihar की राजधानी पटना और गोपालगंज समेत कई जिलों में मौसम अचानक बदल गया है। पटना मौसम विज्ञान केंद्र ने मौसम को लेकर अपडेट जारी किया। उसमें पटना समेत दक्षिण मध्य और दक्षिण पूर्व Bihar में 10 मार्च को बारिश की संभावना जताई गई है। पटना मौसम विज्ञान केंद्र के वैज्ञानिक उत्तम कुमार ने जानकारी दी कि प्रदेश में पछुआ एवं उत्तर पछुआ हवा का प्रवाह सतह से 5.8 किलोमीटर ऊपर तक बना हुआ है। अगले तीन दिनों के दौरान राज्य का मौसम शुष्क बने रहने की संभावना है। इसके बाद Bihar के दक्षिण पूर्व और दक्षिण मध्य भागों के एक या दो जगहों पर हल्की बारिश का पूर्वानुमान है। तापमान में कोई विशेष बदलाव की संभावना नहीं है। Bihar के युवाओं को अब यूट्यूब से मिलेगा रोजगार की जानकारी। Bihar में युवाओं को ध्यान में रखते हुए श्रम संसाधन विभाग की ओर से डिस्प्ले बोर्ड एवं यूट्यूब पर रोजगार की जानकारी मुहैया कराई जाएगी। बता दें कि इसके लिए एक डिजिटल लाइब्रेरी की शुरुआत की जा रही है, जहां युवा मुफ्त में नई नई किताबें पढ़ सकेंगे और साथ में नेशनल करियर सर्विस पोर्टल पर मुफ्त में अपना निबंधन करा सकते हैं। मालूम हो कि अभी पटना के नियोजन भवन में 20 सीट का कंप्यूटर लैब स्थापित किया गया है, जिसमें लगभग 35 से 40 बच्चे पढ़ते हैं। बता दें कि इस लाइब्रेरी से जुड़े सभी बच्चों की पढ़ाई के लिए एक व्हाट्सएप ग्रुप भी बनाया गया है, जहां श्रम संसाधन विभाग के अधिकारियों के द्वारा बच्चे की तैयारी में मदद की जाती है। अगर होली पर फोन पर कलर लग जाए तो ये टिप्स अपनाएं। अगर आपके फोन पर भी होली के कलर लग जाए तो उसे छुड़ाने से पहले आप कुछ टिप्स को अपनाएं। अपने फ़ोन को साफ करने से पहले इसे स्विच ऑफ कर दें, इससे डिवाइस को किसी भी तरह के नुकसान से सुरक्षा मिलेगी। अब अपने फ़ोन से होली रंग को धीरे से ब्रश से हटाएं या फिर फ़ोन को हिलाएं। इसके बाद फ़ोन से होली के रंग को साफ करने के लिए मुलायम सूखे कपड़े का इस्तेमाल करें। पानी या किसी तरल पदार्थ का इस्तेमाल ना करें, क्योंकि वे फ़ोन के पोर्ट या बटन में रिस सकते हैं और फ़ोन को नुकसान पहुंचा सकते हैं। अगर आपके फ़ोन पर अभी भी दाग है तो आप माइल्ड क्लीनिंग सॉल्यूशन का इस्तेमाल कर सकते हैं। ऐसा करते हुए ध्यान रखें कि किसी भी तरल को फ़ोन के पोर्ट या बटन में रिसने ना दे। सफाई करने के बाद अपने फ़ोन को पोंछने के लिए एक सूखे मुलायम कपड़े का इस्तेमाल करें। बिहारी पर्यटन स्थल में आज हम बात करेंगे सभ्यता द्वार के बारे में। सभ्यता द्वार भारतीय राज्य Bihar में पटना शहर में गंगा नदी के तट पर स्थित एक बलुआ पत्थर आर्क स्मारक है। सभ्यता द्वार को मौर्य शैली वास्तुकला के साथ बनाया गया है, जिसमें Bihar राज्य की पाटलिपुत्र और परंपराओं और संस्कृति की प्राचीन महिमा दिखाने के उद्देश्य से बनाया गया है। सभ्यता द्वार का निर्माण राजस्थान से red and white sand stone मंगाकर किया गया है। भवन निर्माण विभाग ने सभ्यता द्वार के आसपास काफी खूबसूरत गार्डन बनाया है। मुंबई के गेटवे ऑफ इंडिया, नई दिल्ली का इंडिया गेट और फतेहपुर सिकरी के बुलंद दरवाजे की श्रृंखला में ही यह सभ्यता द्वार भी है। पटना का लैंडमार्क सभ्यता द्वार पर Bihar से जुड़े चार महापुरुषों के संदेशों को लिखा गया है। बौद्ध धर्म के प्रवर्तक महात्मा बुद्ध, जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थकर भगवान महावीर, सम्राट अशोक मेगस्थनीज की वाणी पर्यटकों को अपनी तरफ आकर्षित कर रही है। CMNitishkumar ने 20 मई 2018 को गांधी मैदान के पास स्थित सम्राट अशोक कन्वेंशन सेंटर कैंपस में सभ्यता द्वार का लोकार्पण किया था।
Bihar के इन जिलों से सबसे अधिक जलापूर्ति की शिकायत। Bihar के 3,932 पंचायतों में सबसे अधिक जलापूर्ति की शिकायत Bihar के जिन स्थानों से आती है उनमें कटिहार, भागलपुर और samastipur शामिल है। बता दें कि यह शिकायतें पाइप के रिसाव, नल क्षतिग्रस्त, मोटर पंप के जलने, स्टार्टर और पैनल की खराबी, वॉशर और फेरूज सहित अन्य कारणों की वजह से आती है। वहीं अगर बात उस स्थान की करें जहां से सबसे कम शिकायत दर्ज की गई है वह Bihar का madhubani जिला है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि patna में पेयजल को लेकर इकतीस शिकायतें दर्ज की गई है, जबकि भागलपुर में चार सौ उनासी, samastipur में तीन सौ बीस शिकायत दर्ज की गई है। मालूम हो कि Bihar के एक दशमलव एक सात वार्डों में प्रतिदिन छियालीस दशमलव दो पाँच करोड़ लीटर पानी की सप्लाई की जाती है। एक वर्ष के दौरान प्लम्बर और हेल्पर के द्वारा लगभग उन्नीस हजार से अधिक पेयजल की समस्याओं को दूर किया गया है। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस पर छपरा जंक्शन पर महिला कर्मचारियों को मिला कुछ खास। रंगों का त्योहार होली और अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस दोनों एक ही दिन था। इस मौके को पूरे देश में हर्षोल्लास के साथ मनाया गया। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के मौके पर कई जगह तरह तरह के कार्यक्रम आयोजित किए गए। शुभ अवसर को Bihar में भी बड़े ही धूमधाम से मनाया गया। बता दें कि छपरा जंक्शन पर सभी महिला कर्मचारियों को सम्मानित किया गया। यहां ट्रेन संचालन की पूरी जिम्मेदारी पुरुष कर्मचारियों की जगह महिला कर्मचारियों को दिया गया, जहां उन्होंने अपनी जिम्मेदारी बखूबी से निभाई। वहीं Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने भी राज्य और देश की महिलाओं को शुभकामनाएं दी। इस दौरान मुख्यमंत्री ने Bihar में महिलाओं के लिए चलाई जा रही विभिन्न योजनाओं की चर्चा की और पैंतीस प्रतिशत आरक्षण के बारे में बताया और कहा, Bihar में इन सभी योजनाओं के कारण Bihar की महिलाओं को आत्मविश्वास बढ़ा है। नगर निगम में दो सौ पैंतालीस पदों पर बिना परीक्षा के होगी बम्पर बहाली। नगर सरकार के द्वारा स्वीकृति देते हुए जानकारी दी गई है कि Bihar के muzaffarpur नगर निगम में दो सौ पैंतालीस पदों पर बिना परीक्षा के बम्पर बहाली होने वाली है। बता दें कि इन पदों पर बहाली की प्रक्रिया राज्य सरकार के माध्यम से की जाएगी। मालूम हो कि दो हज़ार तेईस चौबीस वित्तीय बजट में नगर निगम के द्वारा पाँच करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है, जिस, जिस पर सशक्त स्थायी समिति के द्वारा मुहर लगा दी गई है। बता दें कि नगर निगम में बहुत सारे पदों पर काम करने वाले कर्मचारी रिटायर हो चुके हैं, तो वहीं कुछ कर्मचारी रिटायर होने वाले हैं। इसके अलावा बड़ी संख्या में सफाई कर्मी के साथ ऑफिस कार्य के लिए एजेंसी से आउटसोर्सिंग पर भी बहाली की गई है। ओटीटी प्लेटफॉर्म को लेकर बोले बृजेंद्र काला। Hindi फिल्मों के जाने माने अभिनेता बृजेंद्र काला के द्वारा Bihar की राजधानी patna में ईटीवी भारत से खास बातचीत की गई। इस दौरान उन्होंने बातचीत करते हुए अपने बारे में बताते हुए ओटीटी प्लेटफॉर्म पर भी अपनी राय दी। उन्होंने कहा कि मैं ओटीटी प्लेटफॉर्म को कोरोना प्लेटफॉर्म मानता हूं, क्योंकि कोरोना काल में ही ओटीटी प्लेटफॉर्म का जन्म हुआ। उन्होंने कहा कि फिल्मों में सेंसर बोर्ड होता है जो फिल्म के रिलीज होने से पहले कुछ नियम लागू करते हैं, लेकिन ओटीटी प्लेटफॉर्म में सेंसर बोर्ड के द्वारा ऐसा कोई नियम लागू नहीं किया जाता। इसलिए जो लोग ओटीटी प्लेटफॉर्म से फिल्में बनाते हैं उन्हें अपनी तरफ से यह कोशिश करनी चाहिए कि वह अच्छी फिल्में बनाएं, जो लोग अपने परिवार और अपने बच्चों के साथ बैठकर देख सके और साथ ही उन्हें उस फिल्म से अच्छा संदेश मिले। उन्होंने बताया कि उनका बचपन का सपना सिंगर बनने का था, लेकिन उस दौरान बच्चे अपने परिवार वालों के कहे अनुसार काम किया करते थे, जिस वजह से उनका संगीत का सपना अधूरा रह गया।
JDU ने भंग किया नागालैंड इकाई। बीजेपी के गठबंधन वाली सरकार एक बार फिर से नागालैंड में बनी है। नागालैंड में JDU इकाई ने बीजेपी के गठबंधन वाली सरकार को बिना शर्त समर्थन दिया है। दरअसल इस समर्थन का लेटर नागालैंड के JDU प्रदेश अध्यक्ष ने दिया है। JDU नेतृत्व की तरफ से इसे लेकर बड़ी कार्रवाई की गई है। बताते चले कि विपक्ष में एक भी दल शामिल नहीं है। सभी दलों द्वारा नागालैंड में सरकार का समर्थन किया गया है। बता दें कि इस लेटर को नागालैंड प्रभारी और JDU के महासचिव द्वारा जारी किया गया था। इसमें कहा गया था कि JDU का केंद्रीय नेतृत्व नागालैंड स्टेट प्रेसिडेंट की तरफ से बिना शर्त समर्थन का लेटर नागालैंड मुख्यमंत्री नेफ्यू रियो को दिए जाने को अनुशासनहीनता मानता है। होली के मौके पर कान्हा के ड्रेसअप में नजर आए तेज प्रताप। होली के इस त्योहार को Bihar के लोग भी बड़े ही धूमधाम के साथ बीते दिन मनाए। राजद प्रमुख लालू प्रसाद यादव के बड़े बेटे और नीतीश सरकार में मंत्री तेज प्रताप को भी राजधानी patna में एक अलग अंदाज में होली मनाते देखा गया। दरअसल तेज प्रताप को कान्हा के ड्रेसअप में देखा गया। उन्होंने कान्हा के ड्रेसअप में बांसुरी बजाते और गाना गाते हुए होली त्योहार का लुत्फ उठाया। लोगों को इस मौके पर उन्होंने गाना भी गाकर सुनाया। इस मौके पर उन्होंने लठमार होली भी खेली। लठमार होली के दौरान तेज प्रताप ने राधा रानी बनी एक लड़की के साथ लठमार होली खेली, जहां राधा ने उन पर लठ बरसाए तो वे खुद को बर्तनुमा ढाल का इस्तेमाल किया खुद को बचाने के लिए। तेज प्रताप ने इस मौके पर अपने पिता से वीडियो कॉल के जरिए बात भी की। देश भर के राजनेताओं ने बड़े ही उमंग के साथ मनाया होली का त्योहार। होली का यह त्योहार पूरे देश में बड़े ही हर्षोल्लास के साथ मनाया गया। होली का यह उमंग देश के कई बड़े नेताओं के बीच में देखा गया। गोरखपुर में उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ बड़े ही धूमधाम से होली मनाते दिखे। नरसिंह भगवान के शोभा यात्रा में भी मुख्यमंत्री ने हिस्सा लिया। योगी आदित्यनाथ के अलावे राजनाथ सिंह ने भी अपने आवास पर बड़े ही धूमधाम से होली को मनाया। अमेरिकी वाणिज्य मंत्री जीना रायमोंडो के साथ राजनाथ सिंह ने होली का जश्न मनाया। भाजपा सांसद रामकृपाल यादव ने Bihar की राजधानी patna में होली का त्योहार बड़े ही धूमधाम से मनाया। केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल और अनुराग ठाकुर ने भी देशवासियों को होली की शुभकामनाएं दी। एक बार फिर से अंतर्राष्ट्रीय मंच पर पाकिस्तान को भारत ने दिखाया आईना। अंतर्राष्ट्रीय मंच पर हर बार मुंह के खाने के बाद भी पाकिस्तान अपनी हरकतों से बाज नहीं आता। एक बार फिर से आतंकवाद को लेकर भारत ने पाकिस्तान को आईना दिखाया है। दरअसल अंतर्राष्ट्रीय मंच पर पाकिस्तान के विदेश मंत्री बिलावल भुट्टो जरदारी द्वारा कश्मीर का विषय एक बार फिर से उठाया गया था। इस पर भारत ने पाकिस्तान को आड़े हाथों लिया और कहा कि ऐसे दुर्भावनापूर्ण दुष्प्रचार का जवाब देना भी अवांछित है। दरअसल यह बात भारत ने संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में महिला शांति और सुरक्षा के मुद्दे पर आयोजित चर्चा में कही। यह बात भारत की संयुक्त राष्ट्र में स्थायी प्रतिनिधि रुचिरा कंबोज द्वारा मंगलवार को कही गई। उन्होंने कश्मीर मुद्दे पर पाकिस्तान के विदेश मंत्री के बयान को आधारहीन और राजनीति से प्रेरित करार दिया।
डब्ल्यूटीसी फाइनल में पहुंचने के लिए बल्लेबाजों को अहमदाबाद टेस्ट में करना होगा अच्छा प्रदर्शन। भारत को अगर लगातार दूसरी बार विश्व टेस्ट चैंपियनशिप के फाइनल में अपनी जगह बनानी है तो उसके लिए भारतीय बल्लेबाजों को ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ खेले जाने वाले चौथे और आखिरी टेस्ट मैच में अपना अच्छा प्रदर्शन दिखाना होगा। बता दें कि भारत और ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ चौथा टेस्ट मैच आज यानी कि गुरुवार को अहमदाबाद के नरेंद्र मोदी स्टेडियम में खेला जाना है। मालूम हो कि अगर भारत इस श्रृंखला में तीन एक से जीत दर्ज कर लेता है तो वह वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप 2023 के फाइनल में पहुंच सकता है। बता दें कि मिली जानकारी के अनुसार ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ खेले जाने वाले चौथे टेस्ट मैच में ईशान किशन को जगह मिल सकती है। वहीं अगर ऑस्ट्रेलिया की बात करें तो ऑस्ट्रेलिया पहले ही विश्व टेस्ट चैंपियनशिप के फाइनल में पहुंच चुका है। वहीं अब अगर भारत वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप में पहुंचना चाहता है तो भारतीय बल्लेबाजों को अपना अच्छा प्रदर्शन दिखाना होगा। भारत के इतिहास में आज की तारीख है बेहद खास। प्रसिद्ध भारतीय अभिनेत्री देविका रानी का उन्नीस सौ चौरानवे में निधन हुआ। भारतीय मूल के ब्रिटिश आधारित दिग्गज उद्योगपति स्वराज पॉल का उन्नीस सौ निन्यानवे में सेंट्रल बर्मिंघम विश्वविद्यालय द्वारा डॉक्टरेट की मानद उपाधि प्रदान की गई। ब्रिटेन में भारतीय डॉक्टरों को भेदभाव वाले प्रवासी नियमों पर दो हज़ार सात में कानूनी कामयाबी मिली। गोवा के राज्यपाल एम सी जमीर ने दो हज़ार आठ में महाराष्ट्र के राज्यपाल का अतिरिक्त कार्यभार ग्रहण किया। भारत के प्रसिद्ध हिंदी साहित्यकार डॉक्टर नगेंद्र का उन्नीस सौ पंद्रह में जन्म हुआ। भारतीय राजनेता और लेखक कर्ण सिंह का उन्नीस सौ इकतीस में जन्म हुआ। प्रसिद्ध बाल साहित्यकार एवं संपादक हरिकृष्ण देव शड़े का उन्नीस सौ अड़तीस में जन्म हुआ। भारतीय लेखक शशि थरूर का उन्नीस सौ छप्पन में जन्म हुआ। भारतीय क्रिकेट खिलाड़ी पार्थिव पटेल का उन्नीस सौ पचासी में जन्म हुआ। टाटा समूह और भारत के एक प्रशासक के साथ जुड़े एक प्रख्यात पारसी व्यापारी हारम सजीव पेरोशा मोदी का उन्नीस सौ उनहत्तर में निधन हुआ। वायरल खबर में आज हम बात करेंगे स्वास्थ्य सेवा पर पाँच प्रतिशत कर के बारे में। सोशल मीडिया पर कई सूचनाएं वायरल होती है, लेकिन सभी सच हो ये जरूरी नहीं है। इसी कड़ी में आज हम बात करेंगे स्वास्थ्य सेवा पर पाँच प्रतिशत कर के बारे में। दरअसल पीआईबी ने अपने एक ट्वीट में लिखा है कि एक ट्वीट में दावा किया गया है कि केंद्र सरकार ने हाल के बजट में स्वास्थ्य सेवा पर पाँच प्रतिशत कर का प्रस्ताव किया है। पीआईबी ने अपने ट्वीट में आगे लिखा है कि यह दावा फर्जी है। ट्वीट के साथ संलग्न पत्र वर्ष दो हज़ार ग्यारह का है और इसे गलत संदर्भ में शेयर किया जा रहा है। हार्ट अटैक के बाद सुष्मिता सेन ने वर्कआउट किया शुरू। कुछ दिनों पहले बॉलीवुड की बेहतरीन एक्ट्रेस में से एक सुष्मिता सेन को हार्ट अटैक आया था, जिसके बाद उन्होंने एंजियोप्लास्टी करवाई थी। वहीं अब वह अपने पुराने रूटीन में वापस लौट आई हैं। बता दें कि इस बात की जानकारी उन्होंने खुद अपने सोशल मीडिया अकाउंट के जरिए अपने फैंस को दी है। सुष्मिता सेन ने अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर अपनी एक तस्वीर शेयर की है, जिसमें वह योगा आउटफिट में ओपन स्ट्रेचिंग करती नजर आ रही हैं। इसके साथ ही इस पोस्ट को शेयर करते हुए कैप्शन में लिखा है, व्हील ऑफ लाइफ, मेरी कार्डियोलॉजिस्ट ने परमिशन दे दी है, स्ट्रेचिंग शुरू हो चुकी है, क्या मजेदार एहसास है। इसके साथ ही उन्होंने लिखा है कि यह मेरी हैप्पी होली है, आपकी कैसी है, आप लोगों को ढेर सारा प्यार। वहीं सुष्मिता सेन ने अपने हार्ट अटैक की जानकारी अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर अपने पिता के साथ एक तस्वीर को शेयर करते हुए दी थी।
निवेशकों के लिए शुभ रहा होली का त्योहार। बीते दिन यानी कि 8 मार्च को होली के दिन उतार चढ़ाव भरे कारोबार के बीच भारतीय शेयर बाजार हरे निशान पर बंद हुआ। बता दें कि सेंसेक्स जहां 123 अंक चढ़कर बंद हुआ, वहीं निफ्टी बढ़कर 17,750 के स्तर के पास बंद हुआ। कारोबार के दौरान बीते दिन जहां power, service, capital goods, utilities, oil and gas और एनर्जी शेयरों में तेजी देखने को मिली, तो वहीं दूसरी तरफ फार्मा, आईटी, टेक, मेटल और रियलिटी शेयरों में गिरावट देखने को मिली। बता दें कि कारोबार के अंत में बीएसई सेंसेक्स एक सौ तेईस दशमलव छह तीन अंक या शून्य दशमलव दो एक प्रतिशत बढ़कर साठ हजार तीन सौ अड़तालीस दशमलव शून्य नौ पर बंद हुआ। वहीं एनएसई का निफ्टी छत्तीस दशमलव चार पाँच अंक या शून्य दशमलव दो एक प्रतिशत ऊपर उठकर सत्रह हजार सात सौ सैंतालीस दशमलव नौ शून्य के स्तर पर बंद हुआ। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया उनके नाम है रवि रंजन, कृष्ण कुमार यादव, विपिन लाल वर्मा, अशोक कुमार झा, योगेंद्र रजक, नन्नू गोलू कुमार, शंकर मुखिया, रंजीत मिश्रा, मोहम्मद सकीर हुसैन, रविशंकर, मुटु रंगीला, राजेंद्र सिंह, उमेश ऋषिदेव, गौतम कुमार, कविता कुमारी, अनिल कुमार। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपने होली के मौके पर क्या क्या खास किया? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।